नमस्कार दोस्तों पी एस टेक चैनल में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है फ्रेंड्स। जैसा कि आज हम लोग TGT राजनीति शास्त्र का PRACTICE SET 10 हल करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, यदि आप इस PRACTICE SET में 35 का सही करते हैं तो समझिए आपकी तैयारी बहुत बढ़िया चल रही है। तो फ्रेंड्स, आप अपने आप को देखिए, जांचिए कि आपके 35 सही होते हैं कि नहीं। यदि जो लोग अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, जो नए लोग हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। Telegram चैनल से जुड़ने के लिए Telegram चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां आप Telegram चैनल से जुड़ सकते हैं और फ्री में नोट्स प्राप्त कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो एक लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए पहले प्रश्न से स्टार्ट करते हैं आज का PRACTICE SET हम लोग। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग प्रश्न नंबर 123 से देखेंगे। प्रश्न नंबर 122 तक हम लोगों ने हल कर लिया था। फ्रेंड्स, आज का जो PRACTICE SET है वह कुछ जो इसमें प्रश्न आपको कुछ बड़े-बड़े दिखेंगे, ठीक है, जिसमें जो आपके आंसर भी जो होंगे थोड़े से बड़े दिखेंगे। तो आप लोग इसे देखकर मतलब वो भयभीत न होइएगा, क्योंकि प्रश्न तो ऐसे ही आने वाले हैं। नॉर्मल जो प्रश्न होते हैं वो तो सबके लिए नॉर्मल होंगे, 2 4 5 प्रश्न आपके एग्जाम में पूछ दिए जाएंगे, बाकी आपको घुमा के ही प्रश्न पूछे जाएंगे प्रश्न इस बार, क्योंकि निगेटिव मार्किंग है और इंटरव्यू नहीं है तो प्रश्न को तो घुमाएगा फिक्स है, इसलिए आप ऐसे प्रश्नों को कम समय में हल करना सीख लीजिए। तो चलिए प्रश्न नंबर 123 को हम लोग देखते हैं। प्रश्न नंबर 123 देखिए क्या कह रहा है। भारतीय संविधान के भाग 3 में दिए गए मूलाधिकार विषय में एक महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि क्या है, संसद में उनमें सामान्यतः संशोधन नहीं कर सकती, या वे निरपेक्ष एवं अमर्यादित हैं, या वे केवल नागरिकों के लिए हैं, या वे राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के समान हैं। तो फ्रेंड्स, भारतीय संविधान के भाग 3 में जो हमारे मूलाधिकार की व्यवस्था की गई है उसमें एक महत्वपूर्ण तथ्य क्या है? तो फ्रेंड्स, उसमें यह महत्वपूर्ण तथ्य है कि संसद में उन्हें सामान्यतः संशोधन नहीं कर सकते हैं, ठीक है, यानी ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर 123। अगला प्रश्न चलिए हम लोग देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है प्रश्न नंबर 124, निम्नलिखित में से कौन सा एकाधिकार अधिकार केवल राज्यसभा में निहित है? निम्न में से कौन सा अधिकार जो केवल राज्यसभा में है? राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग प्रारंभ करना, या नई अखिल भारतीय सेवाओं को निर्मित करने की संस्तुति करना, या उपराष्ट्रपति को पदच्युत करना, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स, आप लोग प्रश्न नंबर 124 का राइट आंसर गेस कर चुके होंगे। तो प्रश्न 124 का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी, ठीक है, नई अखिल भारतीय सेवाओं को निर्मित करने की संस्तुति करना। अगले प्रश्न में चलते हैं हम लोग। देखिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है, इजी प्रश्न है, आप लोग इसे देखते ही समझ गए होंगे कि क्या आंसर होगा। देख लेते हैं प्रश्न को। भारत के प्रधानमंत्री, ठीक है, नियुक्त होते हैं, निर्वाचित होते हैं, मनोनीत होते हैं या चयनित होते हैं। तो फ्रेंड्स, जो भारत के प्रधानमंत्री वे हमारे नियुक्त होते हैं, यानी ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है।
कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत भारत का सर्वोच्च न्यायालय नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है? चौहत्तर, चौवन, बत्तीस या इकसठ। तो फ्रेंड्स प्रश्न प्रश्न नंबर 126 का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी बत्तीस। बत्तीसवां जो अनुच्छेद है, ठीक है फ्रेंड्स, इसके अंतर्गत क्या होता है, हमारे मौलिक अधिकारों की रक्षा होती है अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत। अगले प्रश्न पे चलते हैं हम लोग। देखिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है, बहुत अच्छा प्रश्न है फ्रेंड्स। निम्नलिखित में से किस रीट का अर्थ है हम आदेश देते हैं? निम्नलिखित में से किस रीट का अर्थ है कि हम आदेश देते हैं? बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, अधिकार परीक्षा या उत्प्रेषण। प्रश्न नंबर 127। तो प्रश्न नंबर 127 का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी परमादेश। ठीक है, इस, इस रीट का अर्थ होता है कि हम आदेश देते हैं, परमादेश का। ठीक है, अगले प्रश्न चलते हैं हम लोग। अगला प्रश्न देखिए, बहुत अच्छे से प्रश्न है सब, सभी जो भी प्रश्न इसमें हैं काफ़ी चुने हुए प्रश्न हैं, तो आप प्रैक्टिस सेट को पूरा अंत तक करिएगा। तो देखिए आप अपने आप को कितना इसमें से सही करके देखते हैं। प्रश्न नंबर 128, 128 देखिए क्या करा है, संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? फ्रेंड्स कौन करता है? स्पीकर करता है, उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री। तो जो संसद के दोनों सदनों का संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता करता है वह हमारे कौन होते हैं? स्पीकर। ठीक है, यानी ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं हम लोग। देखिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है, प्रश्न नंबर एक सौ उनतीस। प्रश्न नंबर एक सौ उनतीस कह रहा है हमारा कि भारतीय संसद की कार्यवाही में कार्यवाही में शून्य काल जीरो आवर का अर्थ होता है। क्या अर्थ होता है फ्रेंड्स? सत्र का प्रथम घंटा, या जब विशेषाधिकार प्रस्ताव स्वीकृत होता है, या प्रश्नकाल के पूर्व का काल, या प्रश्नकाल के अंत और कार्यसूची में लिखे विषयों या एजेंडा के बीच बीच मध्यांतर। तो फ्रेंड्स जो भारतीय संसद की जो शून्य काल होता है संसद में, यानी जीरो आवर, वो हमारा क्या होता है? प्रश्नकाल के अंत और कार्यसूची में लिखे विषयों एजेंडा के बीच का मध्यांतर होता है, यानी डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर एक सौ उनतीस का। अगला प्रश्न देखिए क्या सही होगा हमारा इसमें से। प्रश्न को देख लेते हैं पहले। उसका उसका कार्यकारी सिद्धांत था, एक कथन है, उसका कार्यकारी सिद्धांत था विश्वास, आज्ञा पालन, संघर्ष। यह निम्न से किसकी ओर संकेत है? किसकी ओर संकेत करता है यह? उदारवाद, फांसीवाद, मार्क्सवाद या गांधीवाद। तो फ्रेंड्स प्रश्न नंबर 130 का राइट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन बी फांसीवाद। ठीक है, ऑप्शन बी फांसीवाद। अगला प्रश्न को हम लोग देखते हैं। अगला प्रश्न देखिए 131 नंबर का, आदेश, अनुशासन और सत्ता किसका नारा था? मार्क्सवाद का, साम्यवाद का, फांसीवाद का या उपयोगितावाद का? तो प्रश्न नंबर 131 का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स हमारा फांसीवाद, ऑप्शन सी। ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी फांसीवाद। अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है वैज्ञानिक समाजवाद का प्रवर्तक है कौन? Lenin, Saint Simon, Karl Marx या माओत्से तुंग। तो फ्रेंड्स प्रश्न नंबर 132 का राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? कार्ल मार्क्स, यानी ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, वैज्ञानिक समाजवाद के प्रवर्तक हमारे कार्ल मार्क्स मार्क्स थे। अगले प्रश्न पे चलते हैं हम। देखिए अगला प्रश्न 133 नंबर का कह रहा है, निम्न में से किस किताब को साम्यवाद की बाइबिल कहा जाता है? बहुत अच्छा प्रश्न। दास कैपिटल को, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो को, या ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स को, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स जो साम्यवाद की बाइबिल कहा जाता है वह दास कैपिटल को कहा जाता है, यानी ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर 134, वैज्ञानिक समाजवाद का दूसरा नाम है, क्या है? समाजवाद, मार्क्सवाद, साम्यवाद, लोकतांत्रिक समाजवाद। तो फ्रेंड्स प्रश्न नंबर 134 का राइट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन बी मार्क्सवाद। क्या? बी ऑप्शन मार्क्सवाद, ठीक है, बी ऑप्शन। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न प्रश्न नंबर 135 कह रहा है, एक समाजवादी राज्य विश्वास करता है कि राज्य को क्या करना चाहिए? अधिक से अधिक कार्य दिए जाएं या कम से कम कार्य दिए जाएं या नकारात्मक कार्य दिए जाएं या कोई कार्य नहीं दिए जाए। प्रश्न नंबर 135। तो एक समाजवादी जो राज्य राज्य समाजवादी राज्य में विश्वास क्या करता है? अधिक से अधिक कार्य दिए जाएं राज्य को, ठीक है, यानी ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा हमारा। ठीक है, अगला प्रश्न चलिए देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न हमारा है, निम्न में से कौन सा एक द्विदलीय व्यवस्था का सबसे महत्वपूर्ण लाभ है? यानी कि जिस देश में द्विदलीय व्यवस्था होती है वहाँ पे सबसे महत्वपूर्ण एक लाभ क्या हो सकता है? प्रत्येक दल द्वारा किया जाने वाला चुनाव खर्च घट जाता है, या इस व्यवस्था में सरकारें स्थिर रहती हैं, या दलीय अनुशासनहीनता में कमी आ जाती है, या प्रेस दलीय गतिविधियों में पूरी तरह रिपोर्ट कर सकता है। तो फ्रेंड्स प्रश्न नंबर 136 का राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, इस व्यवस्था में सरकारें क्या होती है हमारी स्थिर होती हैं। ठीक है फ्रेंड्स, किसमें? द्विदलीय व्यवस्था में। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न देखिए हमारा प्रश्न नंबर 137 क्या कह रहा है, भारत में दल विहीन लोकतंत्र विचार के प्रमुख समर्थक थे। भारत में बात हो रही है फ्रेंड्स, दल विहीन लोकतंत्र के प्रमुख विचारक कौन थे? विनोबा भावे, एम एन राय, जयप्रकाश नारायण या जी वी मावलंकर। तो प्रश्न नंबर 137 का राइट आंसर हो जाएगा जयप्रकाश नारायण। ठीक है, ऑप्शन सी। ये क्या थे? हमारे दल विहीन लोकतंत्र के प्रमुख विचारक थे हमारे देश के। कौन? जयप्रकाश नारायण। अगले प्रश्न पर चलते हैं हम लोग। अगला प्रश्न देखिए कह रहा है प्रश्न नंबर 138, भारत में प्रेस की आज़ादी प्रदान की गई, की गई किस रूप में की गई है फ्रेंड्स? संविधान के विशेष रूप में, या विचारों की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार में, या संसदीय कानूनों के द्वारा, या प्रशासकीय आदेशों के तो द्वारा। ठीक है, प्रश्न नंबर 138। तो प्रश्न नंबर 138 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, विचारों की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार में प्रेस की आज़ादी प्रदान की गई है। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर एक प्रश्न नंबर एक सौ उनतालीस कह रहा है, भारत में प्रेस की स्वतंत्रता पर निम्नांकित आधार पर प्रतिबंधित नहीं, प्रतिबंध नहीं लगाया जा सकता। भारत में प्रेस की स्वतंत्रता पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, इन चार ऑप्शन में से किस पे क्या प्रतिबंध नहीं लगाया जा सकता, किस पे प्रतिबंध नहीं लगाया जा सकता प्रेस की स्वतंत्रता पर। देखते हैं, न्यायालय की अवमानना या राज्य की सुरक्षा या लोकतंत्र व्यवस्था या शासन की आलोचना। तो फ्रेंड्स, जो हमारे देश में भारत में प्रेस की स्वतंत्र स्वतंत्र है प्रेस, कोई भी प्रेस अगर वह शासन की आलोचना करता है तो वह स्वतंत्र है, उसे इसका अधिकार है, ठीक है, यानी डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, शासन की आलोचना। अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, प्रश्न नंबर 140, लोकमत के निर्माण का साधन है। लोकमत के निर्माण का साधन क्या है? शिक्षण संस्थाएं, सार्वजनिक मंच, संचार साधन या ये सभी। तो फ्रेंड्स, लोकमत के जो निर्माण के साधन हैं वे हमारे शिक्षण संस्थाएं भी हैं, सार्वजनिक मंच भी, संचार साधन भी, यानी डी ऑप्शन हो जाएगा राइट आंसर ए सभी। अगले प्रश्न पर चलते हैं हम लोग। अगला प्रश्न कह रहा है, लोकमत को जन इच्छा कहा गया है, बहुमत कहा गया है, सर्वसम्मति कहा गया है या विवेक और निस्वार्थ भावना पर कहा गया है। तो फ्रेंड्स, लोकमत को आप लोग समझ गए होंगे कि इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। लोकमत को विवेक और निस्वार्थ भावना पर कहा गया है, यानी डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर 141 का। अगले प्रश्न पे चलते हैं हम लोग। प्रश्न नंबर 142 देखिए क्या कह रहा है, रिप्रेजेंटेशन के लेखक हैं। रिप्रेजेंटेशन के लेखक कौन है? ये ए एच बिर्च या राम मनोहर लोहिया या कार्ल मार्क्स या फाउनर। तो प्रश्न नंबर 142 का राइट आंसर हो जाएगा ए एच बिर्च, ठीक है। रिप्रेजेंटेशन के लेखक हैं हमारे ए एच बिर्च, यानी ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं हम लोग। बहुत अच्छा प्रश्न ये भी है, निम्न में से किस मताधिकार पद्धति को हेयर पद्धति भी कहा गया है? चार मताधिकार पद्धति हैं और उसमें से किसे हेयर पद्धति कहा गया है? आइए देखते हैं ऑप्शन। ऑप्शन हमारे पास है संचयी मत पद्धति, सीमित मत पद्धति, एकल संक्रमणी पद्धति या सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व। तो फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर एक का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी, एकल संक्रमणी संक्रमणी पद्धति, ठीक है। अगले प्रश्न पर चलते हैं हम लोग। अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, प्रश्न नंबर 144, प्रत्यक्ष प्रजातंत्र का उदाहरण वाला देश है। प्रत्यक्ष प्रजातंत्र का उदाहरण वाला देश है कौन है? भारत है, स्विट्जरलैंड है, इंग्लैंड है या यूएसए है? तो फ्रेंड्स, प्रत्यक्ष प्रजातंत्र का उदाहरण वाला देश हमारा स्विट्जरलैंड है, यानी बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर 144 का। अगला प्रश्न देखिए आप लोग। अगला प्रश्न क्या है, निम्न में से संविधान का स्रोत नहीं है। क्या नहीं स्रोत है संविधान का? संविधान सभा के वाद विवाद, सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय, राष्ट्रपति का व्याख्यान, संविधान विशेषज्ञों के विचार। तो आप लोग समझ गए होंगे कि जो राष्ट्रपति के व्याख्यान होते हैं यह संविधान के स्रोत नहीं है, यानी सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर 145 का। अगले प्रश्न को देखिए क्या, अगला प्रश्न देखिए हमारा क्या कह रहा है, भारतीय संविधान निम्न में से किस बात पर अधिक बल देता है? जो भारतीय संविधान है वह किस बात पर अधिक बल देता है? संसदीय सर्वोच्चता पर, न्यायिक सर्वोच्चता पर, संसदीय सर्वोच्चता और न्यायिक सर्वोच्चता के मध्य के मध्यम मार्ग पर, या उपरोक्त में से कोई नहीं। प्रश्न नंबर 146, तो प्रश्न नंबर 146 का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी, संसदीय सर्वोच्चता और न्यायिक सर्वोच्चता के मध्यम मार्ग पर। फ्रेंड्स एक बात मैं आप लोगों को बता देता हूँ, यदि आपको कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा है, एकदम से आपको उसके बारे में नहीं पता है, अगर उसका आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और चारों ऑप्शनों में आपको तीन ऑप्शन छोटे-छोटे शब्दों में और एक ऑप्शन बड़ा है, तो समझिए जो बड़ा है वही लगभग 70% सही होता है। ठीक है, तो आप लोग अगर नहीं क्वेश्चन आ रहा है तब की बात है, जब आ रहा है तो आपको पता है कि कौन सा सही होगा। ठीक है फ्रेंड्स, आइए अगले प्रश्न पे चलते हैं हम लोग। अगला प्रश्न देखिए क्या करा है, प्रश्न नंबर एक सौ सैंतालीस, संसद मूल अधिकारों में कोई परिवर्तन नहीं कर सकती। ठीक है, संसद मूल अधिकारों में कोई परिवर्तन नहीं कर सकती। आगे है हमारा, भारतीय सर्वोच्च न्यायालय ने इस मामले में ऐसा निर्णय दिया था। ठीक है, संसद मूल अधिकारों में कोई परिवर्तन नहीं कर सकती। भारतीय जो सर्वोच्च न्यायालय है सुप्रीम कोर्ट, इस मामले में ऐसा निर्णय दिया था। किसके मामले में? केशवानंद भारती या गोलकनाथ या शंकरी प्रसाद या मिनर्वा मिल्स। तो फ्रेंड्स ये जो मामला था ये गोलकनाथ का मामला था, यानी बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा हमारा। ठीक है, बहुत अच्छा प्रश्न है फ्रेंड्स, ये आपको आना चाहिए। इस तरह के प्रश्न आपको रट्टा होना चाहिए, इसमें कोई वो नहीं है कि आप कोई कॉन्सेप्ट है, ऐसे प्रश्नों को रट्टा मारना चाहिए। ठीक है, आइए अगले प्रश्न पे चलते हैं हम लोग। अगला प्रश्न हमारा है 148 नंबर का, भारतीय संविधान की आत्मा किसे माना जाता है? बहुत अच्छा प्रश्न, बहुत इजी सा भी है। राष्ट्रपति का निर्वाचन, प्रस्तावना, मूल अधिकार या नीति निर्देशक तत्व। तो फ्रेंड्स जो भारतीय संविधान की जो आत्मा माना जाता है वो हमारा प्रस्तावना को माना जाता है, यानी A B option right answer हो जाएगा फ्रेंड्स। ठीक है, अगले प्रश्न पे चलते हैं हम लोग। अगला प्रश्न हमारा करा प्रश्न नंबर एक सौ उनचास, निम्न में से निर्देशक सिद्धांत नहीं है, कौन नहीं है? समान कार्य के लिए समान वेतन, पंचायती राज की स्थापना, चौदह वर्ष तक के बालकों के लिए मुफ्त शिक्षा या महिलाओं के लिए आरक्षण। तो फ्रेंड्स ऊपर के जो हमारे तीन हैं वह सब हमारे क्या नीति निर्देशक सिद्धांत हैं। बाकी जो हमारे ये एक बच रहा है ऑप्शन डी महिलाओं के लिए आरक्षण, तो यह क्या है निर्देशक सिद्धांत के अंतर्गत नहीं आता है, यानी डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न चलते हैं हम लोग। अगला प्रश्न देखिए कह रहा है, बहुत अच्छा प्रश्न, प्रश्न नंबर 150, सार्वजनिक लेखा समिति का कार्य है क्या है? जो सार्वजनिक लेखा समिति होती है उसका कार्य क्या है? सरकार द्वारा व्यय किए गए धन की जांच करना, सार्वजनिक क्षेत्रों, क्षेत्र के लेखों की जांच करना या विभागों की मांगों में मितव्ययिता व सुधार लाना या राजनयिकों का स्वागत करना। तो फ्रेंड्स, जो हमारे सार्वजनिक लेखा समिति का कार्य होता है, ये सभी लोगों को पता है कि सरकार द्वारा व्यय किए गए धन की जांच करना, ठीक है, यानी ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा हमारा प्रश्न नंबर 150 का। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न देखिए कह रहा है, देखिए प्रश्न छोटा है लेकिन आंसर इसका कुछ बड़ा है। अगला इस प्रश्न का आंसर आप लोग थोड़ा सा धैर्य बना के दीजिएगा। देखते हैं प्रश्न क्या कह रहा है। राज्यपाल आदेश अध्यादेश जारी रखने का अधिकार कब सुरक्षित रखता है? बहुत अच्छा प्रश्न, इसे थोड़ा सा डीपली आपको पढ़ना पड़ेगा संविधान को, तब समझ पाएंगे। आप देख लीजिए राज्यपाल के बारे में दिया है कि दिया क्या है कि अध्यादेश जारी करता है, कब अध्या अपने उस अध्यादेश को सुरक्षित रखता है जारी करने का अधिकार। जब कभी राज्य में राष्ट्रपति शासन होता है या यदि वह चाहे तब, या जब कभी उसे राष्ट्रपति आदेश देता है, या जब राज्य व्यवस्थापिका सत्रावसान में होती है और यह महसूस करती है कि कार्यवाही की तुरंत आवश्यकता है। जैसा कि मैंने बताया था कि अगर आपको नहीं पता है कि उसका आंसर क्या होगा तो जो सबसे लंबा ऑप्शन होगा उसी को टिक मार दीजिएगा। तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है, जब राज्य व्यवस्थापिका सत्रावसान में होती है और यह महसूस करती है कि कार्रवाई तुरंत आवश्यकता है, ठीक है। अगले प्रश्न पर चलते हैं हम लोग। अगला प्रश्न प्रश्न नंबर एक सौ बावन कह रहा है कि निवारक नजरबंदी अधिनियम कटौती करता है। बहुत अच्छा प्रश्न, देखिए कुछ नया शब्द आपको देखने को मिला। निवारक नजरबंदी अधिनियम क्या कटौती करता है? समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार या संवैधानिक उपचारों का अधिकार। प्रश्न नंबर एक सौ बावन, तो प्रश्न नंबर एक सौ बावन का हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, स्वतंत्रता का अधिकार। निवारक जो नजरबंदी अधिनियम है यह कटौती हमारा स्वतंत्रता का अधिकार करता है, ठीक है। अगला प्रश्न चलिए देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर एक सौ तिरपन, रक्षा मंत्री के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पास होने का अर्थ है, क्या अर्थ है? बहुत अच्छा प्रश्न, रक्षा मंत्री से संबंधित पहला प्रश्न हमारा मिला। देखते हैं क्या ऑप्शन है। समूचे मंत्रिमंडल का त्याग पत्र या मात्र उसका त्याग पत्र या केवल प्रधानमंत्री का त्याग पत्र या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड, जब रक्षा मंत्री के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पास होने का अर्थ हो, होता है तो समझिए उस समय क्या होता है, सभी जो मंत्रिमंडल क्या होते हैं त्याग पत्र देते हैं, यानी B A option right answer हो जाएगा, समूचे मंत्रिमंडल का त्याग पत्र, ठीक है। अगले प्रश्न में चलते हैं हम लोग। अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, प्रश्न नंबर एक सौ चौवन। तो प्रश्न नंबर एक सौ चौवन हमारा कह रहा है अंतर अंतर्राज्यीय विवादों को हल करने के लिए निम्न में से कौन सी मशीनरी सबसे अधिक प्रभावी है? ठीक है, कौन सी मशीनरी सबसे अधिक प्रभावी है अंतर्राज्यीय विवादों को हल करने के लिए? स्वास्थ्य और स्थानीय स्वशासन की केंद्रीय परिषदें या वित्त और योजना आयोग या क्षेत्रीय समितियों तथा मंत्रियों और मुख्यमंत्रियों की बैठकें या अंतर्राज्यीय समितियाँ जैसा कि प्रशासनिक सुधार आयोग ने संस्तुति की है। प्रश्न नंबर एक सौ चौवन। तो ये कुछ लंबा प्रश्न भी था, इसलिए इसका राइट आंसर आप लोगों को अगर पता है तो कोई बात नहीं, अगर नहीं पता है तो आप लोग जान जाइए इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी, अंतर्राज्यीय समितियाँ जैसा कि प्रशासनिक सुधार आयोग की संस्तुति की है, यानी डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर एक सौ चौवन का। अगले प्रश्न चलते हैं। देखिए अगला प्रश्न हमारा कह रहा है प्रश्न नंबर एक सौ छप्पन, कैबिनेट मंत्रिमंडल के किस श्रेणी के मंत्री होते हैं? जो कैबिनेट में मंत्रिमंडल कैबिनेट के जो मंत्री होते हैं वो किस श्रेणी के होते हैं? केवल राज्य मंत्री, उप मंत्री, केवल कैबिनेट मंत्री या तीनों श्रेणियों के मंत्री? तो फ्रेंड जो कैबिनेट में मंत्री होते हैं वे हमारे केवल कैबिनेट मंत्री ही होते हैं, ठीक है, मंत्रिमंडल में, यानी ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर एक सौ सत्तावन, प्रश्न नंबर एक सौ सत्तावन हमारा कह रहा है सर्वोच्च न्यायालय का अस्थायी स्थान दिल्ली में है लेकिन इसकी बैठकें हो सकती है। बहुत अच्छा प्रश्न फ्रेंड्स, सर्वोच्च न्यायालय का अस्थायी जो स्थान है वह दिल्ली में है, सुप्रीम कोर्ट, लेकिन इसकी बैठकें हो सकती हैं। कहाँ हो सकती हैं? किसी, किसी मान लीजिए कोई ऐसा कंडीशन आ गया कि इसकी बैठक कहीं दूसरी जगह भी करनी हो तो कहाँ की जा सकती है? आइए देखते हैं ऑप्शन क्या है हमारे पास, लखनऊ में, चेन्नई में, कोलकाता में या अन्य किसी भी स्थान पर जहाँ का निर्णय मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति के परामर्श द्वारा करे। तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा डी ऑप्शन, अन्य किसी भी स्थान पर जहाँ का निर्णय मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति के साथ परामर्श द्वारा करता है, यानी डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न चलते हैं हम लोग, प्रश्न नंबर एक सौ अंठावन, एक सौ अंठावन करा संसद के स्थगन काल में राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है। संसद के स्थगन काल में राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है, कब जारी कर सकता है? भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्वीकृति पर, संसद की पूर्व स्वीकृति पर या अटार्नी जनरल की सलाह पर या मंत्रिपरिषद की समिति पर। तो फ्रेंड्स संसद के स्थगन काल में राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है मंत्रिपरिषद की सहमति पर, यानी डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा हमारा एक सौ अंठावन प्रश्न का। प्रश्न नंबर एक सौ उनसठ कह रहा है हमारा, देखिए एक सौ उनसठ क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से भारतीय नागरिक का मौलिक कर्तव्य नहीं है। ठीक है, आपको मौलिक कर्तव्य दिया है कि नहीं है, चार आपके पास है ऑप्शन है, देखते हैं कौन सा राइट होगा। देश की एकता और अखंडता को बनाए रखना या वैज्ञानिक स्वभाव, मानवतावाद एवं जांच की प्रकृति और सुधार विकसित करना या अंतर्राज्यीय क्षेत्र में देश के सामान सम्मान को ऊंचा उठाने के लिए कार्य करना या व्यक्तिगत एवं सामूहिक गतिविधियों के प्रत्येक क्षेत्र में प्रतिभा विकास के लिए प्रयास करना। तो प्रश्न नंबर एक सौ उनसठ का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स हमारा ऑप्शन सी, अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में देश के सम्मान को ऊंचा उठाने के लिए कार्य करने, यानी ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। ये क्या हमारा भारतीय नागरिक का मौलिक कर्तव्य नहीं है। ठीक है, अगले प्रश्न पर चलते हैं हम लोग। अगला प्रश्न हमारा देखिए क्या है, प्रश्न नंबर 160। प्रश्न नंबर 160 कह रहा है भारत में न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति किसमें निहित है? देखिए फ्रेंड्स, जो न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति है, है हमारे देश में किसमें निहित है? केवल सर्वोच्च न्यायालय में, केवल सर्वोच्च न्यायालय में, केवल उच्च न्यायालय में और केवल सर्वोच्च न्यायालय में, या उच्च न्यायालय तथा सर्वोच्च न्यायालय दोनों में, या उपरोक्त में से किसी में भी नहीं। तो फ्रेंड्स प्रश्न नंबर 160 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उच्च न्यायालय तथा सर्वोच्च न्यायालय दोनों में। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, प्रश्न नंबर 161। तो प्रश्न नंबर 161 कह रहा है भारतीय संसद की समितियों में सबसे महत्वपूर्ण है क्या है? भारतीय संसद की समिति में सबसे महत्वपूर्ण लोक लेखा समिति, प्राकलन समिति, सार्वजनिक उद्योग की समिति या अधीनस्थ विधान विधायन की समिति। तो फ्रेंड्स संसद की समितियों में सबसे महत्वपूर्ण हमारा लोक लेखा समिति होती है, जो कि उसके सरकार के कामों को क्या करती है, लेखा जोखा, यानी ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा लोक लेखा समिति। अगले प्रश्न में चलते हैं, प्रश्न नंबर एक देखिए हमारा क्या कह रहा है, ये भी थोड़ा सा बड़ा है, इसको थोड़ा सा जूम आउट कर देते हैं। हाँ अब सही है। देखते हैं प्रश्न, राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय का परामर्श निम्न में से किस विषय पर ले सकता है? उच्च अधिकारियों की नियुक्ति के संबंध में, राज्य सूची में प्रस्तुत विषयों के संबंध में, अधिनियम या निर्माणाधीन कानून के संवैधानिक पर, या प्रधानमंत्री की नियुक्ति के संबंध में। तो फ्रेंड्स प्रश्न नंबर एक का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी, सॉरी फ्रेंड्स, निर्माणाधीन कानून की संवैधानिक पर क्या होता है, राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय का परामर्श ले सकता है, यानी सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, अगला प्रश्न कह रहा है विधायिका कामा कार्यपालिका तथा न्यायपालिका सरकार के तीनों अंगों में जनप्रतिनिधित्व सभा कौन है? कार्यपालिका है, विधायिका है, न्यायपालिका है या उपरोक्त सभी है। प्रश्न नंबर एक सौ चौंसठ। तो प्रश्न नंबर एक सौ चौंसठ का हमारा राइट आंसर हो जाएगा विधायिका, बी ऑप्शन। ठीक है, विधायिका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, अगला प्रश्न और ये लास्ट प्रश्न है फ्रेंड्स इस वीडियो का, तो देख लेते हैं हमारा लास्ट प्रश्न क्या है। भारतीय प्रधानमंत्री किस सदन का सदस्य होता है? संसद का, राज्यसभा का या दोनों सदनों में से किसी का सदस्य नहीं होता है या निष्पक्ष व्यक्ति होता है। तो फ्रेंड्स जो भारतीय प्रधानमंत्री हो, होते हैं वह हमारे संसद का सदस्य होते हैं। ठीक है, यानी ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, फ्रेंड्स आप लोगों को मैंने इसमें काफ़ी अच्छे प्रश्नों को इंक्लूड किया था। उम्मीद करता हूँ को करता हूँ कि आप लोगों को ये प्रश्न काफ़ी अच्छे लगे होंगे। और आप वीडियो को लाइक करेंगे यदि आप अच्छा लगा है तो फ्रेंड्स, मैं बार बार तो नहीं कहूँगा, लेकिन फिर भी एक बार कह देता हूँ कि अगर अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिएगा, वरना आप डिसलाइक कर दीजिए या वीडियो को स्किप कर सकते हैं, कोई बात नहीं, आपकी मर्जी। बस मैं यही कहूँगा कि आप अपनी तैयारी में एकदम लगे रहिए, इसी तरह से जी जान से लगे रहिए। समझ जाइए कि आपको एक सीट लेना है, आपको लेना है तो लेना है, आपके दिमाग में ये रहना चाहिए। इसके साथ साथ आपको अपनी मेहनत करनी चाहिए पूरा एकदम, वो भी ईमानदारी से। ठीक है फ्रेंड्स, यदि आपने इस बार आपने मौका खोया तो समझिए कि बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैंने कहा था कि आपको एक प्रश्न पूछूंगा। तो फ्रेंड्स, लास्ट में आपसे एक प्रश्न पूछता हूं राजनीति से संबंधित, जिसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, जो कि मैं कथन संबंधित दूंगा, क्योंकि मैंने इसका नोट्स आप लोगों को दे भी दिया है। कथन क्या है कि पुरुष के लिए युद्ध वही है जो स्त्री के लिए मातृत्व है। यह किसने कहा? यह किसका कथन है? पुरुष के लिए युद्ध वही है जो स्त्री के लिए मातृत्व है। यह किसका कथन है? बहुत अच्छा सा यह प्रश्न था, इसका आंसर आप लोग ज़रूर दीजिएगा। मुझे उम्मीद है कि सभी लोग इसका आंसर दे पाएंगे। आज की वीडियो में बस इतना ही, अगले वीडियो के लिए तब तक वेट करते हैं। थैंक यू, धन्यवाद।